नमस्कार दोस्तों, dms की V20 series का ये दूसरा पार्ट है। इसमें मैं बताऊंगा कि मोबाइल या टैब में जो जॉब कार्ड बनाने के लिए एप्लीकेशन यूज़ होता है उसे कैसे इंस्टॉल करते हैं और कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं। मोबाइल की स्क्रीन में जाने से पहले मैं आपको कॉन्फ़िगरेशन बताऊंगा कि उसको आप कॉन्फ़िगर कैसे करेंगे। मैंने यहाँ पे dms में लॉगिन कर लिया है V20 ID से, आप चाहे तो जी जीरो वन से भी लॉगिन कर सकते हैं। तो लॉगिन करने के बाद हमें मास्टर पे जाना है। मास्टर पे हमें एक आईडी बनानी है जिस आईडी से हम वो टैब का एप्लीकेशन या मोबाइल का एप्लीकेशन इस्तेमाल करेंगे। तो हम यहाँ पे यहाँ पे नेटवर्क दिख रहा है, नेटवर्क के बगल में एम्प्लॉई है, एम्प्लॉई पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा एम्प्लॉई का विंडो खुल चुका है और इसमें हमें जो पुराने जो एम्प्लॉई बने हुए हैं वो पूरी की पूरी लिस्ट दिख जाएगी। यहाँ पे हम क्या करते थे, जब भी कभी टैब से जो जॉब कार्ड बनाना होता था तो हमें टैब का I am I number हमें यहाँ पे डालना पड़ता था और यहाँ पे एप्लीकेशन चूज़ करना था जो भी होता था, ठीक है। तो अब हमें वो चीज़ करने की आवश्यकता नहीं है, अब हमें यहाँ पे I am I number डालने की ज़रूरत नहीं है, हमें सिंपली एक एम्प्लॉई बनाना है। मैं बताता हूँ कैसे करना है। तो पहले हम यहाँ पे न्यू पे क्लिक करेंगे। न्यू पे क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे नीचे आ जाएंगे। नीचे यहाँ पे लास्ट नेम पूछ रहा है और इतना करने के बाद हमें यहाँ पे जो व्हीकल डिस्काउंट लिमिट है इसको हमें हटा देना है यहाँ से, और यहाँ पे पार्ट इन्वेंट्री लोकेशन चूज़ कर लेना है और यहाँ पे हमें यूज़र आईडी बनानी है इसकी, राइट। तो ये हमने तो बेसिक इन्फॉर्मेशन डाल दिया, इसका नाम हो गया और यूज़र आईडी हो गई, मोबाइल नंबर हो गया। अब जो मेन ऑप्शन बचता है, जो सबसे इम्पोर्टेंट ऑप्शन है जिसमें हमें पोजीशन चूज करनी है, अगर हम पोजीशन सही से नहीं डालेंगे तो एप्लीकेशन उस आईडी के हिसाब से काम नहीं करेगा। जैसा कि आपको पता होगा कि हीरो ने जो अभी एप्लीकेशन बनाया है उसमें हम वो एक ही एप्लीकेशन है, जॉब कार्ड के लिए भी, वी कनेक्ट के लिए भी, जो भी काम होते हैं उन सभी काम के लिए एक ही एप्लीकेशन है। तो वो एप्लीकेशन जो है वो डायनेमिक है, अपनी आईडी जो होगी, आईडी और उस आईडी के पोजीशन के हिसाब से वो एप्लीकेशन काम करेगा। जो हमें जॉब कार्ड के लिए जो हमें पोजीशन चूज करनी है वो यहाँ पे फ्रंट लाइन सुपरवाइजर चूज करना है।
तो हमने इसकी यहाँ पे पोजीशन डाल दिया है फ्रंट लाइन सुपरवाइज़र, और इतना करने के बाद इसे हम सेव कर देंगे। हमें जो dms में काम करना था, मास्टर पे जो काम करना था आईडी के लिए, वो हमारा काम हो चुका है। अब हमें अपने मोबाइल की स्क्रीन में जाना है।
ये मेरे फ़ोन की स्क्रीन है। यहाँ पर आपको एक ऐप सेंटर का लिंक दिख रहा है। इस ऐप सेंटर का मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अगर आप चाहें तो वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, या तो फिर चाहें तो आप अपने टीएसएम से लेटेस्ट वर्जन का आप लिंक मांग सकते हैं। तो हमें इस लिंक पे क्लिक करना है और लिंक पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा डाउनलोड का। तो हमें ये एप्लीकेशन डाउनलोड करना है और यहाँ पे ऊपर लिखा भी हुआ है hero service app और उसका वर्जन दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो हमें इसे डाउनलोड करना है। तो मैं इसे डाउनलोड कर लेता हूँ। डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है और इंस्टॉल करने के बाद हमें ओपन करना है। तो हमें कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। हमें यहाँ पे यूज़र आईडी डालनी है और सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है, राइट। हमें यूज़र आईडी यहाँ पे वही डालनी है जिसके पोजीशन में फ्लोर सुपरवाइज़र है, ठीक है। और दूसरी चीज़ कि उसमें जो हमारा मोबाइल नंबर दिया गया है उसमें एक ओटीपी आएगा, ओटीपी हमें डालना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे आईडी डाल देता हूँ और जैसे ही आईडी हम डालेंगे, और अगर गलत आईडी होगी तो गलत आईडी एक्सेप्ट नहीं करेगा, पहली चीज़। और जैसे अगर आईडी सही होगी तो हमारे सामने एक प्लीज़ इंटर ओटीपी का एक फॉर्म खुल के आ जाएगा सामने। तो हमें यहाँ पे ओटीपी डालना है। तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा और हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ गया है, तो मैं ओटीपी डाल देता हूँ और फिर उसके बाद सबमिट ओटीपी पे क्लिक करना है। और जैसे ही हम सबमिट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो ये हमारा जो एप्लीकेशन है ये हम यूज़ कर सकते हैं इसको, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। इस एप्लीकेशन के थ्रू आपको कैसे जॉब कार्ड ओपन करना है इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया है, अगर आपने नहीं देखा है तो आप उसको भी ज़रूर देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन पे लिंक दिया हुआ है। तो इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में dms की V20 series के अगले पार्ट में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप मुझे अप्रिसिएट करना चाहते हैं तो अवश्य करिए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को Like और शेयर करके। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। धन्यवाद।